हेलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो के डेरिवेशन को देखेंगे किस तरीके से हम उसकी एल्फ से वेलोसिटी को मिजर करते हैं ठीक है इससे पहले जो हमारी वीडियो थी उस वीडियो के अंदर हम वैंचुरी पिटोट ट्यूब और फ्लो नूजल की जो डेरिवेशन थे उनको कंप्लीट कर चुके हैं यह डेरिवेशन का मारा प्रटोट ट्यूब का वीडियो है इस वीडियो के अंदर हम वैलोसिटी को किस तरीके से मिजर करते हैं प्रटोट ट्यूब के एल्फ से उसके बारे में जानेंगे इससे पहले की वीडियो अगर आपने नहीं दीखी है तो उसके प्लेश्ट की लिंक आपको डिस्केप्शन में दीए आप वहां जाके चेक आउट कर सकते हैं यह सिंपली पाइपलाइन है इस पाइपलाइन के अंदर हमने एक पीजो मीटर को लगाया हुआ है और एक बैलोसिटी आप टूब को लगाया हुआ हुआ है पीजो और त्यूब को हमेशः जो ऐस पॉयंट है इस टेकषिग एंशन पॉयंट है इस पॉयंट को हमेशः सेंटर लाइन के सेंथ रखा जाता है ठीकंद यह जो हमारा है यह हमारा प्रिशर है इस ट्यूब में इसके ऊपर का जो पार्ट है उसको हम बोला है वेलोसिटी एड तो इस वाले के अंदर लिक्विट कंप्लीटली फिल है इसमें कोई भी एम्टी पार्ट है ही नहीं तो इसमें जो वी टू स्क्वेर अपॉन टूजी वाली टर्म इसमें होगी नहीं थीक है तो अभी हम इसमें बर्नॉली कुश्ण एप्लाय करेंगे पी पॉइंट और एस पॉइंट पर तो बर्नॉली कुश्ण क्या बोलती है एलवेशन हैड प्रिशार हैड और वेलोसिटी हैड का एलजेब्रिक सम्कॉंस्टेंट के एक्कॉल होता है यह इन दोनों पॉइंट पे लगाएंगे तो एक दोस्टी के एक्कॉल आएंगे अब यहां पर क्या होगा जैड बन और जैड टू इक्कॉल है पहले मैं इसमें लगाता हूं ठीक है तो इस पॉरिंट पर वैलोसिटी हैड भी है एलिविशन हैड भी है मतलब अगर मैं यहां से एक लाइन ड्रौ कर दू मैं ड्रौ करना चाहिए था मैं यहां पर लाइन ड्रौ है तो यहां से यह जैड वन की वैली हो जाए जैड वन है यह जैड टू है यहां से तो जैड वन और जैड टू एक्कॉल है एक दूसरे के ब मैंने इस equation को दो तरीके से लिखा तो मैंने डारेक्ट इसको second जो root g से multiply करके जो equation आती है वो वाली लिए ठीक, z1 से z1 ये कड़ जाएगा z वाली term, यहाँ पर क्या बचा, v1 square upon 2g plus p1 upon w equal to p2 upon w ठीक, अब यह हमारी equation है, इस equation को हम दो तरीके से लिख सकते हैं, तो मैंने इसको case 1 और case 2 के लिए लिया है, अलाग अलाग जो derivation हमारे numerical questions होते हैं, उन questions में कभी हमें इस question की values, इन term में values दी हुए ही होती है, कभी हमें इन term में direct value दी हुए होती है, तो हमें उस तरी, जो हमें deriv vision में value दी है, उसके according हम formula का utilize करके हम हमारा answer निकाल लेते हैं, तो सबसे पहले मैं इसी में V की जगापर क्या लग रहा हूं, V क्या है, velocity, P1 की जगापर मैं P0 का use कर रहा हूं, P2 की जगापर Ps का use कर रहा हूं, ठीक है, Ps मतलब क्या है, stagnation pressure, यह क्या है, static pressure P0, ठीक, यह V1 क जगापर V आ गया, P1 की जगापर P0, P2 की जगापर Ps, इस equation में, यह plus में है, इस साइड ले क्या हूंगा, यह minus में हो जाएगा, ठीक है, इन दोनों, मैं हम यहाँ पर, इस नहां से हम B2 की value को निकालेंगे, तो यह into में है, divide में है, उस साइड into में जाएगा, W इन दोनों जाएगी, तो यह क्यों हो जाएगा, 2G upon W, यहां बचा क्या, Ps minus P0, ठीक, weight density equal to क्या होता है, row into G, अब हम 1 upon G को, 1 upon G को, sorry, 1 upon row को क्या लिख सकते हैं, G upon W, वो क्यों लिख रहा है, क्योंकि हमारे पास G upon W की value क्या है, G upon W है, उसकी value हम क्या put कर सकते हैं, 1 upon row, यहां से मैंने square अटाया, तो इसके उपर under root आ जाएगा, अब इस G upon W की जगा पर मैंने 1 upon row को put कर दिया, तो एक तो मारा यह formula बन गया, इसकी unit क्या होती है, meter per second, same, अभी इस equation से मैं इसको लिखता हूँ, P naught upon W, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, H naught, यह क्या है, प्लस का था, माइनस का हो जाएगा, तो यह हो जाएगा, Hs minus S naught, यहां से हम V2 की value को निकालेंगे, हमें velocity कोई calculate करते हैं, प्रिटो ट्यूब में, तो V2 equal to, यह यहां divide में था, multiply में जाएगा, इसके साथ, यहां से square अटाएगे, तो यह under root में आ जाएगा, ठीक, Hs minus S naught, यह क्या है, Hs, stagnation pressure और static pressure जो है, static pressure head और stagnation pressure head का difference है, तो उसको मैंने del H लिख दिया, यहां तो हम इसको यह लिख दो, और बाकी जो हमारे velocity को हम calculate करना है, तो velocity का जो हमारा coefficient है, Cb, उससे हम इसमें multiply कर देंगे, तो यह हमारा meter per second में formula जाएगा, P naught क्या है, pressure at point P, यह हम इसे static pressure भी बोल सकते हैं, Ps क्या है, stagnation pressure, इसे हम Ps या P naught भी बोल सकते हैं, del H क्या है, difference in stagnation and static pressure, V क्या है, velocity at point P, तो यह हमारा pitot tube का derivation हो गया, इससे related कोई भी doubt या query है, तो आप comment section में पूँ सकते हैं, अभी तक की जितने भी flow measurement की वीडियो है, उनका link और उनकी playlist की link आपको description में दिए, आप वहाँ आके check out कर सकते हैं, next video के अंदर हम जो open channel flow meters होते हैं, या open channel profile है, उनमें हम किस तरीके से flow का measurement करते हैं, उसके बारे में जानेंगे, जो की wears and flumes है, तो उसके लिए आपको next video देखना हुगा, thanks for watching, कर देखनी।